फ्रेंड्स, पिछले कुछ दिनों से ना मेरे एक सब्सक्राइबर जिनका नाम मोहित कुमार है और ये छत्तीसगढ़ के एक छोटे से गांव के निवासी हैं, तो इन्होंने मुझसे बार बार comment करके रिक्वेस्ट की है कि सर आप हमें घर पे ही एक rechargeable soldering iron बनाना सिखाएं। तो आज की वीडियो के अंदर फ्रेंड मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपने घर पे ही एक rechargeable soldering iron बना सकते हो और उसे यूज कर सकते हो। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से और पूरा देखना, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा।
तो देखिए फ्रेंड, इस soldering iron को बनाने के लिए यहाँ पे मैं पुराने रिमोट के सेल का यूज करने वाला हूँ, जो कि सभी के घर पे बड़े आराम से मिल जाता है। अगर आपके घर पे नहीं है तो आप नए सेल भी खरीद सकते हो। अब हमें क्या करना है फ्रेंड, ये जो सेल है इसको तोड़ के इसके अंदर जो कार्बन होता है उसको निकालना है। तो उसको आपको बिल्कुल प्यार से निकालना है। इस तरीके से आप कोई भी कटर वगैरह ले सकते हो और इसको बिल्कुल प्यार से आपको काट के इसके अंदर के जो कार्बन होता है उसको निकालना है। तो इसको बिल्कुल आपको प्यार से करना है। धीरे धीरे आपको इसके ऊपर का रैपर उतारना है और उसके बाद जो इसके अंदर का कार्बन है उसको निकालना है। तो मैं क्या करता हूँ फ्रेंड, फटाफट इसके अंदर के कार्बन को निकाल लेता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, सेल को तोड़ के मैंने उसके अंदर से इस कार्बन की रोड को निकाल लिया है। अब इसको हम रखेंगे नीचे। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड, हमें एक कॉपर की वायर लेनी है। तो यहाँ पे देखिए मैंने वायर को छील लिया है और इसके अंदर से हमें पूरी वायर को इस तरीके से निकाल लेना है। तो ये जो वायर है ये फ्रेंड जो हमारे घर पे वायरिंग होती है वो वाली वायर है। तो यहाँ पे इस तरीके से मैंने वायर को निकाल लिया। अब इसके अंदर देखिए काफी सारी पतली पतली वायर है, तो हमें कुछ वायर लेनी है। यहाँ पे आप 4-5 वायर इस तरीके से ले सकते हो। अब इतनी वायर लेने के बाद हमें क्या करना है फ्रेंड, इसको इस तरीके से मोड़ लेना है। देखिए इस तरीके से मोड़ेंगे और इसको मोड़ने के बाद हमें क्या करना है, ये जो हमारा कार्बन है इसके अंदर हमें इसको इस तरीके से देखिए यहाँ पे एक वायर को इस तरीके से लगाने के बाद इसको हम यहाँ पे मोड़ लेंगे। देखिए इस तरीके से हमें अच्छे से इसको मोड़ना है। ये देखिए इस तरीके बिल्कुल अच्छे तरीके से आपको मजबूती के साथ में इसको मोड़ लेना है। तो यहाँ पे हमने मोड़ लिया। अब इस तरीके से इस पूरी वायर को हमें ऐसे घुमा घुमा के पूरा मोड़ लेना है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड, हमें फिर से कुछ वायर लेनी है। इसी तरीके से 4-5 वायर आपको ले लेनी है और उसको फिर से इसी तरीके से मोड़ना है। ये देखिए इस तरीके से मैं यहाँ पे मोड़ रहा हूँ। यहाँ पे मैंने इस वायर को भी मोड़ लिया है। अब इसको भी हमें इस कार्बन पे ही लगाना है। देखिए इसको हमने थोड़ा नीचे लगाया है, इसको हम थोड़ा सा ऊपर साइड में लगाएंगे। देखिए इस साइड में हम इतना ऊपर लगाएंगे इसको, ये आपको ध्यान रखना है, इतना गैप होना चाहिए। और इस तरीके से इसको भी हम अच्छे तरीके से मोड़ लेंगे। ठीक है, जैसे हमने इसको मोड़ा है उसी तरीके से हम इसको भी मोड़ लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस वायर को भी लगभग अच्छी तरीके से मोड़ लिया है। इतना काम हमारा हो गया। अब उसके बाद हमें क्या करना है फ्रेंड, ये जो हमारी एक्स्ट्रा वायर है ना थोड़ी सी, इसको हम इस तरीके से काट देंगे। इस तरीके से यहाँ से हमने एक्स्ट्रा वायर को काट दिया। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड, हमें क्या करना है, ये लेना है। अब इसका नाम तो मुझे याद नहीं है, लेकिन ये आपको जो पंखे वगैरह रिपेयरिंग करते हैं उनकी शॉप पे बड़े आराम से मिल जाएगा। तो इसको लेके हमें क्या करना है, इसको देखिए ये वाली जो वायर है यहाँ पे इसको ढकना है। ठीक है, तो इसको ढकने के लिए हम इसको इतना काट लेंगे। ठीक है, इसको हिसाब से आपको काटना है। तो इस तरीके से हम काट लेते हैं।
और उसके बाद हम इसके अंदर से इसको डालेंगे और इसके अंदर से इस तरीके से हमें पास करना है। ये देखिए इस तरीके से हमें इसको करना है। ये हमने कर लिया। अब उसके बाद ये वायर हमारी इस तरीके से आ गई। अब उसके बाद हमें दो वायर के टुकड़े लेने हैं। ये देखिए यहाँ पे मैंने दो पतली वायर लेके इसको इस तरीके से छील लिया है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, एक वायर को तो हमें इसके साथ में जोड़ना है और दूसरी वायर को इसके साथ में जोड़ना है। तो हम इस तरीके से देखिए इस वायर को यहाँ पे इस तरीके से मोड़ के इसको अच्छे तरीके से जोड़ लेंगे। यहाँ पे ये काम आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से करना है। तो यहाँ पे इस तरीके से एक वायर को मैंने जोड़ लिया और इसी तरीके से हमें इस दूसरी वायर को भी जोड़ना है। तो इसको हम यहाँ से जोड़ेंगे, ठीक है। आपको नीचे से नहीं जोड़ना, आप इस तरीके से यहाँ से इसको जोड़ें। तो इस तरीके से यहाँ पे मैं इसको भी जोड़ लेता हूँ। यहाँ पे मैंने इस वायर को भी जोड़ लिया है। अब उसके बाद हमें क्या करना है फ्रेंड, उसके बाद लेनी है हमें हीटसिंक ट्यूब लेनी है। तो ये देखिए मेरे पास हीटसिंक ट्यूब है। इसको हम क्या करेंगे, इतने साइज की आपको काट लेनी है। इस तरीके से हम काट लेते हैं। देखिए यहाँ से हम इसको काटेंगे और थोड़ा सा इसको इस तरीके से हटा के इसको काटेंगे। अब हमें क्या करना है, इस हीटसिंक ट्यूब को इसके अंदर डालना है और डालने के बाद इसके अंदर हम डाल देंगे इस तरीके से। देखिए इसको आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से अंदर फिट कर देना है। तो ये देखिए हमने अंदर तक इसको डाल दिया है। ये देखिए इस तरीके से ये आ गया। और उसके बाद इसको भी हम इसी तरीके से हीटसिंक ट्यूब से पूरा कवर करेंगे। ये देखिए इस तरीके से इसको हमें कवर करना है यहाँ तक। अब उसके बाद यहाँ पे हम हल्की सी हीट मार देते हैं लाइटर की मदद से। तो ये मेरे पास लाइटर है, इसकी मदद से हम हीट मारेंगे इसको इस तरीके से, ये पूरा कवर हो जाए अच्छी तरीके से। तो ये काम आपको अच्छे से कर लेना है। तो यहाँ पे इस तरीके से ये पूरा कवर हो चुका है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड हमें क्या लेनी है, हमें लेनी है ये जो हमारा soldering iron होता है ना, तो इसकी ये जो कॉइल होती है कई बार खराब हो जाती है। तो ऐसी मेरे पास खराब कॉइल पड़ी हुई है, तो मैं इस कॉइल को ले रहा हूँ। और इस कॉइल को देखिए मैंने कुछ इस तरीके से यहाँ पे पहले से ही काट लिया है। तो हम इस कॉइल का यूज कर रहे हैं और ये वही वाली कॉइल है, ये जो हमारा soldering iron का एलिमेंट होता है ये कॉइल है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से पुरानी कॉइल का यूज किया है। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड, ये जो कॉइल है इसको इस तरीके से पीछे से हमें डालना है, इसको इसके अंदर से इस तरीके से हम डालेंगे और यहाँ से इस कॉइल को हम इसके ऊपर ऐसे चढ़ाना है हमें। तो ये देखिए फ्रेंड कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पे इसको फिट कर लिया है। तो एक तरीके का ये हमारा एलिमेंट बन चुका है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड ये जो हमारी लिथियम आयन बैटरी है इसी से हमें इसको सप्लाई देनी है। तो इसके अंदर ही हम सारा सिस्टम फिट करेंगे। तो हमें क्या करना है फ्रेंड, यहाँ पे सबसे पहले एक स्विच लेना है। तो इस टाइप का कोई भी आप स्विच ले सकते हो जो कि मार्केट में आपको 5 से 10 रुपए के अंदर मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम इस स्विच का यूज करेंगे। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले ये जो स्विच है इसकी एक्स्ट्रा लेग को हम इस तरीके से काट देंगे। इस तरीके से हमें स्विच की एक्स्ट्रा लेग को काट देना है। अब उसके बाद हमें लेनी है फेविक्विक फ्रेंड, इस तरीके से हम फेविक्विक लेंगे और यहाँ पे फेविक्विक को अच्छे से डाल लेंगे। और फेविक्विक को डालने के बाद देखिए हम इस साइड में यहाँ पे इसको लगाएंगे, ये इस तरीके से मैं लगा, ठीक है।
तो ये देखिए फ्रेंड, कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पे बटन को जोड़ लिया है। अब बटन को जोड़ने के बाद हमें क्या करना है फ्रेंड, ये हमारा बैटरी का प्लस पॉइंट है, तो यहाँ से एक वायर को जोड़ के हमें बटन के साथ में जोड़ देना है। तो चलिए मैं फटाफट यहाँ पे एक वायर को जोड़ देता हूँ। ये देखिए फ्रेंड, कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पे वायर को जोड़ लिया है। अब उसके बाद हमें क्या करना है फ्रेंड, ये जो हमने एलिमेंट बनाया है इसकी वायर को जोड़ना है। तो इसके अंदर कोई प्लस माइनस का कोई चक्कर नहीं है, तो आप कोई भी वायर किसी भी साइड जोड़ सकते हो। तो हमें क्या करना है, एक वायर को तो यहाँ पे जोड़ना है जो कि बैटरी का माइनस साइड है, और दूसरी वायर को हमें बटन पे जोड़ना है। तो मैं क्या करता हूँ फ्रेंड, फटाफट इस वायर को भी यहाँ पे जोड़ लेता हूँ। ये देखिए फ्रेंड, कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पे वायर को जोड़ लिया है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड, इसको अगर हम ऐसे यूज करेंगे तो ये ऐसे हिलती रहेगी वायर। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसके लिए यहाँ पे हम एमसील का यूज करेंगे। तो यहाँ पे ये एमसील आपको किसी भी हार्डवेयर की दुकान पे 10 से 15 रुपए के अंदर मिल जाएगी। तो मुझे 10 रुपए की मिली है। तो हम क्या करेंगे, इसके अंदर देखिए दो पाउच मिलते हैं टॉफी की तरह, इसको हमें खोल लेना है इस तरीके से। और खोलने के बाद फ्रेंड दोनों को बराबर मात्रा में हमें मिलाना है। तो इस तरीके से पहले मैं इसको खोल लेता हूँ है। तो इसके अंदर से हम कुछ एमसील लेंगे और इसके अंदर से भी हम एक काली वाली एमसील को इस तरीके से लेंगे और दोनों को हमें बराबर मात्रा में इस तरीके से करके अच्छे से मिला लेना है। तो यहाँ पे मैं बिल्कुल अच्छे तरीके से इसको मिला लेता हूँ। एक बार एमसील को मैंने बिल्कुल अच्छे तरीके से मिला लिया है। अब उसके बाद हमें क्या करना है फ्रेंड, इस एमसील को हमें यहाँ पे लगाना है। देखिए यहाँ पे हम इस एमसील को लगाएंगे तो इसको हम इस तरीके से बिल्कुल अच्छे तरीके से हमें इसको चारों ओर लपेट देना है। तो मैं यहाँ पे बिल्कुल अच्छे तरीके से इस एमसील को लगा लेता हूँ एक बार।
तो ये देखिए फ्रेंड, कुछ इस तरीके से यहाँ पे मैंने एमसील को लगा के इसे धूप में 2 घंटे सुखा लिया है। तो यहाँ पे ये एमसील हमारी सेट हो चुकी है। तो यहाँ पे फ्रेंड ये जो आयरन है ये तो हमारा बनके तैयार हो चुका है, लेकिन अभी हमें इसके लिए बिट भी तैयार करनी है। तो बिट को बनाने के लिए देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैं खराब पुराने होल्डर का यूज करने वाला हूँ। तो हमें क्या करना है, होल्डर का ये जो पीछे वाला पेच होता है इसको हमें खोल के निकालना है। तो इस तरीके से देखिए मैं इसको खोल के निकाल रहा हूँ। ये मेरा पुराना खराब होल्डर है, तो यहाँ पे हमें इसी पेच की ज़रूरत है। अब हमें क्या करना है फ्रेंड, ये जो पेच है इसका जो आगे वाला हिस्सा है ये थोड़ा सा कुछ इस तरीके से है, तो इसको हमें क्या करना है, रेती की मदद से थोड़ा सा पैना कर लेना है आगे से। तो हम इस तरीके से रगड़ के इसको आगे से पैना कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, रेती की मदद से मैंने इसको घिस के इस तरीके से आगे से पतला कर लिया है। अब उसके बाद हमें कुछ भी नहीं करना फ्रेंड, इसको इस तरीके से हम आयरन को लेंगे और इसके अंदर इस तरीके से इसको लगा देंगे और उसके बाद हल्का सा हमें प्रेस करना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, ये जो हमारी बिट है ये बिल्कुल बढ़िया तरीके से इसके अंदर फिट हो चुकी है। अब हमें कुछ भी नहीं करना फ्रेंड, अब इसे हमें सिंपली यूज करना है। तो यूज करने के लिए देखिए फ्रेंड, ये जो बटन है इसको हम इस तरीके से प्रेस करेंगे। ये देखिए मैंने बटन को प्रेस कर दिया है। बटन को दबाने के बाद लगभग 30 से 40 सेकंड लग जाएंगे फ्रेंड इसको गर्म होने में। तो यहाँ पे हम कुछ देर रुक जाते हैं। यहाँ पे देखिए फ्रेंड, लगभग 30 सेकंड हो चुकी है और हमारे आयरन से आगे से हल्का हल्का धुआं भी निकल रहा है। तो ये मेरे पास सोल्डरिंग वायर है, तो यहाँ पे देखिए मैं आपको मेल्ट करा के दिखा रहा हूँ। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि हमारी जो सोल्डर वायर है ये बिल्कुल आराम से यहाँ पे मेल्ट हो रही है, इसके अंदर कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इस तरीके से फ्रेंड यहाँ पे ये soldering iron काम तो कर रहा है, इसके अंदर कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन उसके साथ साथ देखिए फ्रेंड ये जो आयरन जो हमारा गर्म हो रहा है तो उसके साथ में ये जो हमने इसके साथ में बैटरी लगाई है, ये बैटरी भी इसके साथ में गर्म हो रही है। तो इस तरीके से फ्रेंड ये जो बैटरी है ये कभी भी फट सकती है और हमें बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो इसलिए फ्रेंड मैं आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप कभी भी इस टाइप का आयरन बना के घर पे ट्राई ना करें, इसमें बहुत ज़्यादा खतरा होता है। अगर आपको सच में ही आयरन को यूज करना है, आपको इलेक्ट्रॉनिक का काम करना अच्छा लगता है, तो फ्रेंड आप मार्केट से 100-150 का इस टाइप का आयरन खरीद सकते हो और इसे यूज कर सकते हो। इससे लाख गुना अच्छा होता है ये आयरन और जल्दी से ख़राब भी नहीं होता। और अगर आप ज़्यादा ही अच्छी कंपनी का आयरन लेना चाहते हो तो इस तरीके का सोल्ड्रॉन कंपनी का आयरन ले सकते हो फ्रेंड, बहुत ही लंबे टाइम तक ये काम करता है। लेकिन आपको इस टाइप का आयरन कभी भी बना के यूज नहीं करना। देखिए फ्रेंड यूट्यूब पे आपको इस टाइप की आयरन बनाने की वीडियो काफ़ी सारी मिल जाएगी और आपको वो वीडियो देखने में भी अच्छी लगती है, लेकिन रियल लाइफ में कभी भी वो यूज लायक आयरन नहीं होता। आपने कभी भी किसी भी यूट्यूबर की वीडियो देखी होगी जिसके अंदर उन्होंने इस टाइप का आयरन आपको बना के दिखाया होगा, केवल उसी वीडियो के अंदर उस आयरन को यूज करते हुए देखा होगा, लेकिन उनकी किसी और वीडियो के अंदर उस आयरन को यूज करते हुए नहीं देखा होगा। उसका कारण होता है फ्रेंड कि इस टाइप के जो आयरन है देखने में तो अच्छे लगते हैं, लेकिन ये बिल्कुल भी काम के नहीं होते और आप इससे कोई भी सोल्डिंग वगैरह नहीं कर सकते। बस इससे वायर वगैरह पिघल जाएगी, आप सोल्डिंग वगैरह ठीक से नहीं कर पाओगे। तो क्यों अपना टाइम खराब कर रहे हो फ्रेंड। और ये वीडियो मैंने इसलिए बनाई है क्योंकि जिस भाई ने रिक्वेस्ट करी थी उनके दिमाग में पता नहीं क्या चल रहा था कई दिनों से, वो बोल रहे थे कि सर आप घर पे ही एक soldering iron बनाना सिखाएं, काफ़ी सारे यूट्यूबर ने बताया है, तो आप प्लीज़ उसके ऊपर वीडियो बनाएं। तो मुझे लगा कि चलो भाई एक वीडियो बनाए देते हैं। फिलहाल देखने में ये भी अच्छा लग रहा है, लेकिन ये बिल्कुल काम का नहीं है। तो आप भी अपना टाइम और पैसा ख़राब ना करें और आपको सच में ही आयरन यूज करना है तो आप मार्केट से बना बनाए आयरन लेके उसे यूज करें। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।